फस्ट बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरट नमस्कार मैं राहूल हुड़ा और आप देख रहे हैं 1stby.tv गन्य मुल्य में बढ़ोत्तरी ना होने पर आज समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं नेताओं ने कमिशनरी चोरहय पर जम कर प्रदर्शन किया इस दोरान उन्होंने गन्य की होली जलाकर अपना विरोध दर्द कराया आपको बता दे हाल ही में उत्तरपरदेश सरकार ने गन्य मुल्य की घोषना की जिसमें इस बार भी गन्य का मुल्य नहीं बढ़ाया गया है जिसके चलते समाजवादी पार्टी के नेताओं, कारेकरताओं ने कमिशनरी चोरहय पर प्रदर्शन करते हुए कहा कि पिछले तीन वर्सों से अभी तक भी गन्य का मुल्य नहीं बढ़ाया गया उन्होंने कहा कि किसान आज भी अपनी आए बढ़ाने के लिए तरस रहा है जबकि आए तो बढ़ी नहीं बलकि खर्चे बढ़ गए तमाम मूल भूत सुविधाएं उठाने के लिए किसान आमनागरिक की तरह खर्च करता है लेकिन इंकम के मामले में किसान अभी भी वही का वही है ऐसे में किसानों को बहतर सुविधा देने के लिए उनके गन्य का मुल्य बढ़ाया जाए साथ ही महंगाई को कम किया जाए आए जानते हैं इस मोके पर क्या कुछ कहते हैं समाजवादी पार्टी के नेता कि इन तेनक वर्षों में किस चीज के दाम नहीं बढ़े हर चीज पे महंगाई हुए और किसान को जो गन्य की भुबाहं करता या दूसरे काम करता है उसके कृशी से संबंथित ज़िच्ली ऑपानी बीज हर चीज बढ़े द्रीजल के दाम बढ़े हैं किसान के घर के खर्चे की बात करें तो वह बढ़ा हुआ है तो एक किसान वर की जो कि हिंदुस्तान को कहा जाता था सुतंत्रता से पहले से लेके और अब तक कि किसान इस देश का आधार है उस आधार को तोड़ने पर ये सरकार लगी हुई है हमारी मांग है कि गन्ने के दाम सौमी नाथन कमेटी की अनुसार जो सरकार स्विकार कर रही है कि 290 रूपे की लागत आती है तो लागत के उपर डेड़ गुना करके 435 रूपे 435 रूपे 435 रूपे प्रति कुंटल के दाम कनने के नियूंतम किसानों को भुक्तान किया जाय जिससे किसानों को सरवाइफ क करने के लिए अपनी जीव के चलाने के लिए अपनी मजदूरी निकालने के लिए उनको मिल सके लिए